Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? होप सब अच्छे होंगे। हम भी अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे हैं। आप सब भी मेरी वीडियोस देख के बहुत एंजॉय कर रहे होगे। तो थोड़े दिन पहले आपने देखा मैंने एक लॉन्ग वीडियो डाली थी जो हम गए थे आर सिटी मॉल। उसी मॉल में हम गए थे snow kingdom. तो आज बस उसी की वीडियो शेयर कर रही हूँ कि snow kingdom क्या है, वहाँ क्या था और बाकी सब डिटेल्स। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम गए snow kingdom. एक आवर का वहाँ टाइम होता है, मतलब 45 मिनट्स का, और पर पर्सन अडल्ट टिकट होती है वहाँ 650 और किड्स के लिए 600। तो हमने वहाँ एंट्री ले ली। थोड़ा सा कॉस्टली लगा था बट मैंने कहा चलो ठीक है ट्राई करते हैं कैसा है। तो जैसे ही वहाँ एंट्री की तो सबसे पहले आपके पास ऑप्शन होता है कि आपके पास जितना भी सामान है वो आप वहाँ पे मतलब ऐसे रैक बने हुए हैं, आप वहाँ रख सकते हो और आप फ्रीली अंदर जा सकते हो। और उसके <laughs> बाद we were like पता नहीं यार कैसा होगा, समझ नहीं आ रहा था because first experience था ना। और अंदर हमने जैसी एंट्री की तो देखा छोटी छोटी शॉप्स थी वहाँ पे और फिर वहाँ सबको कपड़े वपड़े मिल रहे थे। तो हमने कहा चलो ठीक है देखते हैं। तो वुलन सॉक्स मिलती है, बूट्स मिलते हैं, जैकेट मिलती है, ग्लव्स और ये सब मिलता है। और बस आपको वहाँ बैठकर सबको पहनना है उसको और बस फिर अंदर जाना है और इन्जॉय करना है। तो बस क्यारा को पहना है, देख रहे हो ना क्या मस्त लग रही है, क्यूट क्यूट। पहले तो हमको लगा यार कहाँ ठंडी होगी, चलो <laughs> चल चल के देखते हैं। सबने एंट्री ली, गेट खोला, we were like चलो ठीक है। मैं भी ऐसे देख के कर रही थी यार लोगों ने कैप क्यों पहन ली, इतनी ठंड है क्या। बट जब अंदर एंट्री की ना यार <laughs> बर्फ़ हमारी जम गई। <laughs> बहुत ठंडी थी पर अच्छा मतलब मस्त था। अंदर सॉन्ग्स वगैरह चल रहे थे, लोग खूब एंजॉय कर रहे थे। तो अंदर का सेटअप काफ़ी अच्छा था, ऐसे लगा हम दूसरी दुनिया में आ गए। Mumbai में तो है नहीं because Mumbai में ठंड नहीं होती और यहाँ तो बर्फ़ में यार। <laughs> तो जाती ना सब बच्चों को मैं देख के ऐसे हो रही थी, सब धीरे धीरे रेड होना स्टार्ट हो गए थे। आप देख रहे हो ना सबको, because यार लोगों को आदत ही नहीं है, माइनस में टेम्परेचर था वहाँ पे। बट ठीक है, हमने सोचा चलो चलो एंजॉय करते हैं, सब करते हैं। तो वहाँ पे एक ये स्लाइड थी, तो हमने कहा चलो ठीक है, क्यारा को इसको <laughs> सबसे पहले बिठाते because सब वहीं जा रहे थे। तो क्यारा को एक्सपीरियंस करवाया, सुरेश लेकर गए उसको। और क्यारा एक बार तो यार डर गई थी because बहुत ऊपर से था, बट she enjoyed. पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो गई थी यार बहुत ठंडी थी, पर हम धीरे धीरे इंजॉय तो कर रहे थे वहाँ पे। बाकी सब लोगों को देख के थोड़ा अच्छा लग रहा था because सबको ठंड लग रही थी। <laughs> हमें ऐसे लगा कि हमने यार ये जैकेट और सब पहने नहीं कम है, और कपड़े पहन कर आने चाहिए थे घर से। तो अगर कोई जाए ना, उनके लिए सजेशन है घर से एक एक स्वेटर यार लेकर जाना, वहाँ पहन लेना, बहुत ठंडी होती है। इनके जैकेट से तो ठंडी <laughs> नहीं रुकती। पर हमने खूब इंजॉय किया, सॉन्ग्स वगैरह पे डांस किया। बट यार 45 मिनट्स वहाँ नहीं रुक सकते हो आप, मतलब 15-20 मिनट्स मोस्टली मतलब हाफ एन आवर बस, उससे ज़्यादा <laughs> नहीं रुक सकते हो बिकॉज़ यार बहुत ठंडी होती है। पर वहाँ अच्छा सेटअप था, ट्रैम्पोलिन था, क्यारा ने जंप वगैरह किया। थोड़ी ठंड बढ़ गई तो हमने उसके लिए दो कैप लिया, आप देख रहे हो ना, क्योंकि बेटी धीरे धीरे रेड हो रही थी। हमने कहा नहीं यार <laughs> ठंड नहीं लग जाए इसको ज़्यादा। थोड़ी ठंडी यार हमें भी लग रही थी, पर हम इंजॉय कर रहे थे यार। बर्फ़ देखने को कहाँ मिलती है, कभी दे, <laughs> देखी नहीं, वो भी आर्टिफिशियल। तो सुरेश वॉज ऑल्सो इंजॉइंग, मैंने देखा बहुत दिनों के बाद ही वॉज इंजॉइंग। तो बस काफ़ी अच्छा सेटअप था। और मैंने गलती वहाँ ये कर दी, मैंने ना बिना ग्लव्स के बर्फ़ उठा ली और मेरे साथ बहुत बुरा हुआ, पूरे हाथ वाथ सब ठंडे हो गए और मेरी तो जान ही निकल गई। उसके बाद तो ना मेरा वहाँ खड़े होना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। आप देख रहे हो ना, मतलब <laughs> क्या करा मैंने बेवकूफ़ी में। <laughs> पर ठीक है यार, कभी-कभी चलता है। पर हमने एंजॉय खूब किया, बहुत मज़ा आया। एक नया एक्सपीरियंस था हमारे लिए और क्यारा के लिए भी, क्योंकि यार हम कभी गए नहीं कोई बर्फ़ वाली जगह, कहीं जाने का मौका नहीं मिला, तो हमने सोचा चलो यहाँ ट्राई करते हैं। बट मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी यार, <laughs> मुझे ऐसे लग रहा था कुछ गरम गरम दे दो हाथ में। <laughs> बट मस्ती तो कंटिन्यू होनी चाहिए ना, बिकॉज़ वहाँ सॉन्ग्स मस्त चल रहे थे तो वाइब अच्छी आ रही थी, तो हमने खूब इंजॉय किया, मतलब खूब मस्ती कर रहे थे। बस एट द एंड यही था कि आप वहाँ जाओ तो आप यार स्वेटर और फुल कपड़े लेकर जाओ। हम थोड़ा ऐसी मॉल घूमने के हिसाब से गए थे तो हमने ध्यान नहीं दिया, बट इन्जॉय खूब किया। क्यारा बाहर आकर थोड़ा रेड हो गई थी, मैं ऐसे देख रही थी उसको, देख रहे हो ना आप उसका <laughs> फेस कैसे हो गया। तो बस बाहर आके आपको सब कपड़े वपड़े उनको वापस देने होते हैं जो उन्होंने दिए, और वी इंजॉयड. हम हाफ एन आवर रुके थे बस वहाँ पे, ज़्यादा नहीं, हम बाहर आ गए थे। और बाहर एक टेम्परेरी टैटू शॉप थी, तो मैंने कहा चलो ठीक है क्यारा के लिए टैटू बनवाते हैं, क्योंकि बहुत रीजनेबल था, सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ में। और क्यारा ने सेलेक्ट किया कि उसे टैडी चाहिए था, तो हमने कहा चलो ठीक है मैडम टैटू बनवा लो। और वहाँ लोग बोल रहे थे यार ये उतरता नहीं है ये वो, बट नेक्स्ट डे मैंने क्यारा को नहलाया और वो एक, एक ही बारी में निकल गया, मतलब तो कोई प्रॉब्लम नहीं। किसी को बनवाना हो ना बच्चों को तो बनवा सकते हो, कोई इशू नहीं है, एक बार वॉश करते ही निकल जाता है। पर क्यारा बहुत हैप्पी हो रही थी जब उसके हाथ में बन रहा था ना, आप देख रहे हो ना कि कॉन्सेंट्रेशन के साथ बनवा रही है, because she was like मम्मा वाह टैडी, वो बहुत खुश हो रही थी। और बस आज का दिन कुछ ऐसा रहा। फिर हम गए थे खाने पीने के लिए, वो आपने आरसीटी वाली मॉल वाली वीडियो में देख ही लिया। तो ऐसा बहुत अच्छे वाला हमारा एक्सपीरियंस रहा। आप एंजॉय करो फोटोज़, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना।